हेलो स्टूडेंट्स, सो इस वीडियो में हम बात करेंगे comparison between mixture and compounds. तो देखिए यहाँ पे मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, अब इन compounds के बेसिस पर हम difference समझने की कोशिश करेंगे। तो देखिए फर्स्ट पॉइंट क्या लिखा हुआ है, mixture. ये आपके mixture के पॉइंट है, ये compounds के पॉइंट है, ठीक है। देखिए फर्स्ट पॉइंट क्या लिखा हुआ है, they are formed by physical change and they are formed by chemical change. जैसा कि हम लोग इनकी डेफिनेशन में ऑलरेडी जान चुके हैं कि ये फिजिकल चेंज से बनते हैं और ये केमिकल चेंज से बनते हैं। जैसे एक सिंपल सा एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ। देखिए फिजिकल चेंज में जैसे मान लीजिए अगर हमने हाइड्रोजन एक कंटेनर लिया है, ठीक है, एक कंटेनर है, इस कंटेनर में हमने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस को रखा हुआ है, ठीक है, तो इनको हम क्या बोलेंगे, इनको हम mixture बोलेंगे। लेकिन अगर हम हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का रिएक्शन करा के इलेक्ट्रिक स्पार्क दे के इससे नया कंपाउंड बना लेते हैं, कोई नई चीज़ बना लेते हैं, नया सब्सटेंस बना लेते हैं, तो इसे क्या बोलेंगे हम, केमिकल चेंज बोलेंगे। यहाँ पर केवल mixture प्रेजेंट है बट रिएक्ट नहीं कर रहा है, यहाँ पर रिएक्ट करके कुछ नया सब्सटेंस बन गया, तो इसे हम कंपाउंड बोलेंगे, जबकि ये क्या है, mixture है। समझ गए। अब देखिए क्या है, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, वेरिएबल कंपोजिशन। यहाँ पर जो भी आपका mixture प्रिपेयर होता है उसमें कोई फिक्स ऐसा नहीं होता है कि आपको इतना ही रेशियो रखना है, रेशियो चेंज भी हो सकता है तो भी हम उसको mixture ही बोलेंगे, ठीक है। जैसे आप कोई घर में भी अगर कोई चीज़ बनाते हो, ठीक है, खाने वाली चीज़, तो भी उसमें हम कोई चीज़ गिन के नहीं डालते, किसी फिक्स रेशियो में नहीं डालते हैं, तो उसमें कम या ज़्यादा हो सकता है। बट यहाँ पर जो भी चीज़ बनेगी, जैसे मान लीजिए वाटर ही आप देख लीजिए, तो यहाँ पर दो हाइड्रोजन एक ही ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए अगर अमोनिया बनता है तो एन एच थ्री, ठीक है, तो एक नाइट्रोजन तीन हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करता है। तो यहाँ पर जो कंपोजिशन होता है कंपाउंड के फॉर्मेशन में वो फिक्स होता है, बट यहाँ पर कोई फिक्स नहीं होता है, ठीक है। इसमें ज़्यादा मॉलिक्यूल भी हो सकते हैं, कम भी मॉलिक्यूल हो सकते हैं, तो भी आप उसे mixture ही बोलेंगे, ठीक है। थर्ड पॉइंट देखिए, दे मे बी होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस, दो तरीके के mixture होते हैं, होमोजीनियस mixture और हेट्रोजीनियस mixture. क्या difference होता है? होमोजीनियस mixture हम उनको बोलते हैं जहाँ पर जो भी कंपोनेंट मिक्स किए गए हैं अगर हम उन्हें सेपरेट नहीं देख पाएंगे, नहीं देख पा रहे हैं, तो उसे हम होमोजीनियस बोलते हैं। और अगर मिक्स करने के बाद कंपोनेंट्स इजीली डिस्टिंग्विश हो पा रहे हैं या उनको आप अलग-अलग देख पा रहे हैं तो उसे क्या बोलेंगे, हेट्रोजीनियस। इसका एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था, जैसे आप वाटर में आप सॉल्ट ऐड कर दो तो सॉल्ट पूरी तरीके से गायब हो जाता है, आप सॉल्ट को फिर नहीं देख सकते, तो होमोजीनियस mixture हो गया। जैसे एयर होमोजीनियस mixture होता है। हेट्रोजीनियस का एग्जाम्पल भी आपको मैंने दिया था, जैसे आप अगर आप वाटर में ऑयल को मिक्स कर दो तो ऑयल तो मिक्स होगा नहीं, ठीक है, तो अलग-अलग दिखाई पड़ेगा, तो हेट्रोजीनियस हो गया, ठीक है। या आप वाटर में आप सैंड ऐड कर सकते हो तो भी वो हेट्रोजीनियस mixture बनेगा। बट कंपाउंड के केस में ये हमेशा होमोजीनियस mixture फॉर्म करेगा, होमोजीनियस कंपाउंड फॉर्म करेगा, ठीक है। जैसे अगर मान लीजिए वाटर भी बना तो वाटर तो एक जैसा देखने में लगता है, उसमें कुछ हाइड्रोजन और ऑक्सीजन अलग-अलग देखने को मिलेगा। जैसे अगर NaCl मिलता है तो NaCl का आप क्रिस्टल ले लो तो आपको पूरा एक ही लगेगा, वहाँ पे ऐसा नहीं कि सोडियम अलग और Cl अलग मिलेगा, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, components can be separated by simple by simple physical methods. तो जैसे मैंने यहाँ पे आपको एग्जांपल दिए, जैसे अगर मान लीजिए आपने वाटर में ऑयल को ऐड कर दिया, तो आपको पता है ऑयल और वाटर मिक्स तो होंगे नहीं, तो अगर ऑयल की लेयर जो है आप उसको इजीली अलग कर सकते हो। अभी हम जब आगे इस चैप्टर में प्रोसीड करेंगे तो हमें सेपरेशन टेक्निक पढ़नी है, तो सेपरेशन टेक्निक यहाँ पर हमें बहुत सारे, हमें mixture के केसेस में कैसे अलग-अलग mixture के अकॉर्डिंग हमें अलग-अलग सेपरेशन टेक्निक लगानी होगी, ठीक है, और वो सारी फिजिकल है, ठीक है, सारी फिजिकल मेथड ही यूज होंगी। तो फिजिकल मेथड से आप mixture को सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है, अलग-अलग तरीके के mixture को अलग-अलग मेथड से हम सेपरेट कर सकते हैं, बट कंपो-, compounds को किसी भी तरीके से, इनके कंपोनेंट्स को आप किसी भी तरीके से सेपरेट नहीं कर सकते by physical method. Chemical method से पॉसिबल हो सकता है, बट फिजिकल मेथड से, किसी भी फिजिकल मेथड से आप कंपाउंड के कंपोनेंट्स को अलग नहीं कर सकते। जैसे NaCl है तो आप सोडियम और क्लोरीन को अलग करना चाहें so it is not possible by physical method, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, they do not have fixed melting point and boiling point. Definitely fixed melting point और बॉइलिंग पॉइंट तो प्योर सब्सटेंसेस का होता है, तो कंपाउंड प्योर सब्सटेंस है तो इसका फिक्स मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट होता है। यहाँ पर जैसे जैसे कंपोजिशन बदलेगा उसका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट उसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, ठीक है। They do not have, next point देखिए, they do not have fix formula, ठीक है। अब इनका फॉर्मूला फिक्स कभी नहीं हो सकता। जैसे अगर आप यहीं पर देख लीजिए हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है, तो हो सकता है हाइड्रोजन आपने ज़्यादा ले लिया हो या ऑक्सीजन ज़्यादा ले लिया हो, हो सकता है यहाँ पर 5 आपके पास ऑक्सीजन मॉलिक्यूल हो सकता है 15 हाइड्रोजन मॉलिक्यूल हो, तो कोई फिक्स फॉर्मूला नहीं है, तब भी आप उसको mixture ही बोलोगे, हर केस में उसको mixture बोलोगे। बट अगर हम compounds की बात करें, जैसे मान लीजिए अगर वाटर की बात करें तो वाटर का फॉर्मूला फिक्स होता है, आप हमेशा एच टू ओ ही लिखते हो, कभी एच ओ या एच थ्री ओ नहीं लिख सकते हो। अगर हमने कार्बन डाइऑक्साइड बोला तो आप हमेशा सी ओ टू ही लिखेंगे, ओजोन बोला तो आप हमेशा ओ थ्री ही लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर वैसे तो ये एलिमेंट है, इसको हटा देते हैं, ये एलिमेंट है, ठीक है, इसको नहीं मेंशन करते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने आपसे बोला कि यूरिया का फॉर्मूला बताइए, तो यहाँ पर N H two C O N H two fix formula होगा, जो भी आप कंपाउंड लिखेंगे। ग्लूकोज है C six H twelve O six, fix formula होगा सारे कंपाउंड का, ठीक है। लास्ट देखिए क्या लिखा हुआ है, वेरी लिटिल और नो एनर्जी चेंज। जब भी mixture का फॉर्मेशन होता है तो वहाँ पर कोई एनर्जी चेंज नहीं होता है, मतलब ना तो हीट जनरेट होती है ना हीट की रिक्वायरमेंट होती है उसे बनाने में। लेकिन जब आपका कंपाउंड फॉर्म होता है, कंपाउंड के फॉर्मेशन में हमेशा एनर्जी चेंज होता है, always energy change takes place during their form formation, ठीक है। और ये एनर्जी चेंज भी दो तरीके से हो सकता है, आपको बताया गया है एंडोथर्मिक, एंडोथर्मिक या फिर एक्सोथर्मिक। एंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक में क्या difference होता है? एंडोथर्मिक का मतलब होता है जहां पर आपको रिएक्शन कराने के लिए, कंपाउंड बनाने के लिए हीट देनी पड़े, ठीक है, तो उसे क्या बोलेंगे हम, एंडोथर्मिक। जैसे ये देखिए एक एंडोथर्मिक प्रोसेस है, यहाँ पर इलेक्ट्रिक स्पार्क देना पड़ रहा है, ठीक है। और कभी-कभी रिएक्शन एक्सोथर्मिक होती है, मतलब आपका कंपाउंड बनेगा तो हीट निकलेगी, ठीक है, तो उसे क्या बोलते हैं, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। जैसे आप वाटर में कैल्शियम ऑक्साइड डाल दो तो सॉल्यूशन गर्म हो जाता है, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, एक्सोथर्मिक प्रोसेस। तो this was all about the difference between mixture and compounds.